देखो यहां पे हमने पास question किया, एक quadratic equation है जिसके root alpha और beta है, ठीक है, तो quadratic equation किया, here x square plus bx plus c is equal to 0, इसके roots है alpha and beta, ठीक है, तो सबसे पहले में root کا sum लिखूंगा तो ओ क्या जायगा, alpha plus beta is equal to minus b by a, and alpha into beta product क्या जायगा root का c by a, ठीक है, अब हमें value किसकी चाहिए, इसकी, तो यह मारे पास क्या given है 1 upon A alpha plus B plus 1 upon A beta plus B ठीक है तो देखो इसकी वे लिए हम कैसे निकल लेंगे सबसे पहले मैं क्या गरूँँगा यहां से A common ले लेता हूं बाहर तो A common लेंगा तो यहां पर alpha plus यहां पर आजाएगा B by A plus 1 upon यहां से भी मैं A बाहर common ले लेंगा तो यहां पर क्या जाएगा बीटा plus B by A और B by A की value क्या है यहां पर हमें माइनस इस तरफ लाँगा तो यह क्या हो जाएगा माइनस alpha minus beta यह value में यहां पर put कर दूँगा तो क्या जाएगा मारे पास 1 upon A into alpha और B by A की value क्या है minus alpha minus beta and plus 1 upon A into beta minus B by A की value क्या है minus alpha minus beta ठीक है तो यहां पर क्या आगया मेरे पास देखो alpha से alpha cancel out यह beta से beta cancel out तो यहां पर आजाएगा 1 upon minus A into beta plus 1 upon minus A into alpha ठीक है तो देखो मैं बाहर क्या ले लोंगा minus 1 upon A बहर ले लोंगा तो अंदर क्या जाएगा 1 upon beta plus 1 upon alpha ठीक है अब alpha बीटा यहां पर LCM ले लोंगा तो आजाएगा अपने पास 1 by A alpha बिल्टा LCM ले तो आजाएगा अपर आजाएगा alpha plus beta upon alpha into beta ठीक है अब minus 1 by A alpha plus beta की value क्या हमारे पास minus B by A roots का sum है एक तरह से यह और alpha into beta roots का product है तो यह है अपने पास C by A अब देखो A से A cancel out minus A minus हो जाएगा plus तो हमारे पास इसकी value निकल के आएगी देखो B upon नीचे के आए अपने पास denominator में C into A तो इसकी value आगे अपने पास B by C A यानि कि second option is correct तो हमें करना क्या है basically सबसे पहले roots given है equation के तो roots का sum निकलेंगे और roots का product निकलेंगे तो यह आजाएगा हमारे पास अब हम क्या करेंगे इसकी value निकलनी है तो यहाँ से सबसे पहले A बहार लेंगे तो यहाँ पे B by A बन जाएगा ठीक है और यहाँ भी B by A बन जाएगा और B by A की value क्या है यहाँ पे यहाँ पे B by A लिकूंगा तो यह minus इस तरफ आजाएगा तो minus alpha minus beta हो जाएगा और यह value में यहाँ पे put करूंगा तो महारे पास इस तरह से यह value हो जाएगा ठीक है और यहाँ से 1 upon minus 1 upon A बहार लोंगा तो यह आजाएगा और alpha beta L same लोंगा तो alpha plus beta upon alpha beta आगया और alpha plus beta क्या है हमारे पास B by A और alpha into beta क्या है C by A ठीक है यह value में यहाँ पे put कर दूँगा तो महारे पास इसकी value आजाएगी B by C A ओके